ओम शांति। आज 16 अगस्त 2020 है और आज हम सभी ने बाबा के अव्यक्त रूप से चले हुए मधुर महावाक्य अवश्य सुने होंगे। Aaj ki Murli की रिवाइज डेट है सात तीन नाइनटीन एटी सिक्स और Aaj ki Murli का और अधिक स्पष्टीकरण देने के लिए हमारे साथ हैं आदरणीय आशा दीदी। ओम शांति दीदी।
ओम शांति।
Aaj ki Murli का जो हेडलाइन है, पढ़ाई की चारों सब्जेक्ट का यथार्थ यादगार महाशिवरात्रि। तो इसको पढ़ते हैं। बाबा ने कहा, आज ज्ञानदाता, भाग्य विधाता, सर्व शक्तियों के वरदाता, सर्व खजानों से भरपूर करने वाले भोलानाथ बाप अपने अति स्नेही सदा सहयोगी समीप बच्चों से मिलने आए हैं। और बाबा ने कहा, ये मिलन ही सदा काल का उत्सव मनाने का यादगार बन जाता है। जो भी भिन्न भिन्न नामों से समय प्रति समय उत्सव मनाते हैं, वो सभी इस समय बाप और बच्चों के मधुर मिलन, उत्साह भरा मिलन भविष्य के लिए उत्सव के रूप में बन जाता है।
ये जितने भी यादगार हैं, <clears throat> जितने भी उत्सव, त्योहार हैं, इन सबका संबंध संगम युग से है, सबका। कोई भी त्योहार ले लीजिए तो बाबा हम बच्चों को ये कह रहे हैं कि जब शिव बाबा आते हैं, संगम का आरंभ भी तब होता है जब शिव बाबा आते हैं। जब शिव बाबा आते हैं और हम बच्चों से मिलते हैं, मिलन मनाते हैं, तो मिलन मनाने में ये तो नहीं कि एक दूसरे को देखते रहते हैं, बाबा कर्तव्य करते हैं। मिलन में कर्तव्य करते हैं, जो कर्तव्य उनके हैं, नई दुनिया की स्थापना का, पुरानी दुनिया के विनाश का, नई दुनिया की पालना का, उससे संबंधित बाबा हम बच्चों को कुछ नियम, कुछ मर्यादाएँ, कुछ ज्ञान देते हैं।
वो ज्ञान, वो मर्यादाएँ, वो नियम फिर उत्सव के रूप से प्रसिद्ध हो जाते हैं, क्योंकि उनके द्वारा हम आत्माओं की ज्योति जाग जाती है और ज्योति जागने से हमारे जो प्रारब्ध है वो हमें प्राप्त होती है। तो जो चीज़ पुरुषार्थ वाली है उसकी यादगार बन जाती है। प्रारब्ध तो है ही है, लेकिन हमने कैसे पाया उसकी यादगार है। जैसे इस आज की मुरली में है कि बाबा का आना, बच्चों से मिलन मनाना, यही सच्ची शिवरात्रि है। और फिर बाबा के आने के बाद जो भिन्न भिन्न बाबा ने कहा बातें होती हैं, वो सब हमारे उत्सव यादगार बने। उदाहरण के रूप से रक्षाबंधन है। अब शिव बाबा ने नई दुनिया की स्थापना करनी है। नई दुनिया की स्थापना शिव बाबा ने पवित्रता के आधार से करनी है। तो पवित्रता का बंधन बाबा हम आत्माओं को बांधते हैं, जिसका यादगार भक्ति में रक्षाबंधन हो गया।
बाबा ने कहा, इस समय आप सर्वश्रेष्ठ बच्चों का हर दिन हर घड़ी सदा खुशी में रहने की घड़ियां व समय है। तो इस छोटे से संगम युग के अलौकिक जीवन, अलौकिक प्राप्तियां, अलौकिक अनुभवों को द्वापर से भक्तों ने भिन्न भिन्न नाम से यादगार बना दिए हैं।
उत्सव माना जो उत्साह बढ़ाने वाला हो उसको उत्सव कहते हैं। जैसे यहाँ पर आजकल हम संस, सांस्कृतिक उत्सव रखते हैं, गीतों का उत्सव रखते हैं, वन महोत्सव रखते हैं, सेलिब्रेशन। तो उससे व्यक्ति की खुशी बढ़ती है, उमंग उत्साह बढ़ता है। तो बाबा ने कहा कि ये भक्ति में फिर भिन्न भिन्न उत्सवों के रूप से मनाए जाते हैं।
और बाबा ने बड़ी सुंदर हमको ये बात बताई, रियलाइज कराया कि एक जन्म की आपकी ये जीवन भक्ति के तिरसठ जन्मों के लिए याद का साधन बन जाती है।
हम्म। कितना गहरा राज है। केवल एक जन्म, ये सब कुछ हमें केवल एक जन्म करना है। एक जन्म करने के पश्चात तिरसठ जन्म, तिरसठ जन्म यादगार बनेंगे। आप सोचो तो सही। तो एक जन्म को हम क्यों ना इतना आलीशान रीति से आ, सफल करें, बिताएँ नहीं परंतु सफल करें, जो हमारी यादगार इतनी श्रेष्ठ बन जाए।
और बाबा ने कहा इस समय की सबसे वंडरफुल बात यही देख रहे हो जो प्रैक्टिकल में भी मना रहे हो और निमित्त उस यादगार को भी मना रहे हो, चैतन्य भी हो और चित्र भी साथ साथ है।
हम्म दोनों चीज़ें देख रहे हैं, जैसे बाबा दिलवाड़ा मंदिर का एग्जाम्पल देते हैं तो दिल, अभी तुम चैतन्य में बैठे हो और वहाँ पर तुम्हारा जड़ यादगार है। तो चित्र अर्थात मूर्तियाँ हैं, यादगार हैं और चेतन रूप में तुम वो पुरुषार्थ कर रहे हो।
सुन रहे हो और देख देख हर्षित हो रहे हो कि ये हमारा ही गायन पूजन हमारे जीवन की कथाएँ वर्णन कर रहे हैं। ओरिजिनल आपका चित्र तो बना नहीं सकते, इसलिए भावना पूर्वक जो भी टच हुआ वो चित्र बना दिया है। तो प्रैक्टिकल शिव जयंती तो रोज मनाते ही हो, क्योंकि संगम युग है ही अवतरण का युग, श्रेष्ठ कर्तव्य, श्रेष्ठ चरित्र करने का युग।
इसको बाबा ने शिवरात्रि का, शिव अवतरण ही शिवरात्रि है।
फिर बाबा ने कहा आप सबका मनाना है मिलन मनाना और उन्हों का मनाना है आह्वान करना।
अंतर है। जब हम शिवरात्रि मनाते हैं तो हम बाबा से मिलन मुलाकात कर रहे हैं। बाप और बच्चों का मिलन है, परिवार है, और वो लोग केवल आवाहन करते रह जाते हैं। उनको ये पता ही नहीं कि शिव अवतरण हो चुका है, केवल आवाहन करते हैं।
बाबा ने कहा उन्हों का है पुकारना और आपका है पा लेना। वो कहेंगे आओ और आप कहेंगे आ गए, मिल गए। यादगार और प्रैक्टिकल में कितना रात दिन का अंतर है। वास्तव में ये दिन भोलानाथ बाप का दिन है। फिर बाबा ने भोलानाथ का मतलब बताया कि भोलानाथ अर्थात बिना हिसाब के अनगिनत देने वाला।
ये शिव बाबा को भोलानाथ कहा जाता है ना, भोलानाथ भरदे भंडारी कहते हैं। तो भोलानाथ जो है वो केवल हम बच्चों की सच्चाई और प्यार का प्रतीक है। वो कहता है कि सच्चाई से और प्यार से मेरे को याद करो तो मैं तुम्हारी भंडारी और भंडारे दोनों भरपूर करूँगा। तो वो हिसाब से नहीं करता है, उसका कारण है, वो दाता है। हिसाब वो बाद की स्टेज है। बाप और बच्चों के बीच में हिसाब नहीं होता।
बाप और बच्चे के बीच में देने की ही भावना होती है। इसलिए बाबा एक का पदम गुणा और बेहिसाब हम बच्चों को देते रहते हैं और देते ही रहते हैं, एक बार नहीं देते हैं। संगम युग पर हर दिन देते ही रहते हैं, हर पल देते ही रहते हैं। लेने वाला लेवे, वो देने वाला दे रहा है।
लेकिन भोलानाथ क्यों कहते? क्योंकि इस समय देने में जितने और उतने का हिसाब नहीं रखता, एक का पदम गुना हिसाब है, तो अनगिनत हो गया ना। पदम भी लास्ट शब्द है, इसलिए पदम कहते हैं। फिर बाबा ने कहा इतने जन्मों की गारंटी और कोई नहीं कर सकता। तो बाबा ने जो 21 जन्म और 21 पीढ़ी की बात कही, कितना भी कोई बड़ा दाता हो, लेकिन अनेक जन्म का भरपूर भंडारा होने की गारंटी कोई भी नहीं कर सकता। नॉलेजफुल होते भी भोला बनते हैं।
ये ये जो बाबा ने कहा कि बाप के सिवाय और कोई नहीं कर सकता, क्योंकि बाप है सागर, उसके बाद हम सब हैं मनुष्य आत्माएँ, वह पिता, हम सब हैं भाई भाई, मनुष्य आत्माएँ हैं। तो मनुष्य आत्मा के देने की सीमा होती है, कोई कितना ही क्यों ना हो फिर भी उसकी सीमा होती है, हद होती है। बाप तो बेहद का है, तो बेहद का बाप हम बच्चों को बेहद का वर्षा देते हैं। तो बाबा कहते उस बात को आप ध्यान पर रखो, बेहद का।
तो बाबा ने कहा इसलिए भोलानाथ कहा जाता है। तो आप सभी भोलानाथ बाप के भोलानाथ बच्चे हो ना। एक तरफ भोलानाथ कहते, दूसरे तरफ भरपूर भंडारी कहते हैं। फिर बाबा ने कहा जो मुख्य इस संगम युग की पढ़ाई है, जिसके विशेष चार सब्जेक्ट्स हैं, वो चार ही सब्जेक्ट यादगार दिवस पर मनाते हैं। कैसे? पहले भी सुनाया था कि विशेष इस उत्सव के दिन बिंदु का और बूंद का महत्व होता है।
क्या है कि शिव बाबा के मंदिरों में जो शिवलिंग होता है उसके ऊपर एक कलश लटकता है और कलश से बूंद बूंद भर पानी शिवलिंग पर आता है। तो भक्ति में लोग इसका अर्थ तो नहीं जानते हैं, उनका मानना ऐसे होता है कि शिव जी बड़े रुद्र स्वभाव के थे तो उनको ठंडा रखने के लिए एक एक बूंद, अब सोचने की बात है कि क्या किसी के स्वभाव को आप एक एक बूंद भर पानी से ठंडा कर सकते हैं? आप मनुष्य के नहीं कर सकते तो वो तो परमात्मा है, उनका कैसे करेंगे? तो ये है वस्तुता बूंद बूंद अर्थात बिंदु बिंदु, पल पल, सेकंड सेकंड, बिंदु बिंदु, निमिष निमिष परमात्मा को याद करना, मन मना भाव होना, मन से याद करना, उसको उन्होंने बूंद बूंद भर के दिखा दिया। हर संकल्प उनको अर्पित हो, उसको उन्होंने बूंद दिखा दिया।
फिर बाबा ने कहा तो बिंदु याद की निशानी है और बूंद ज्ञान की भिन्न भिन्न बूंदें।
हम्म।
इस ज्ञान के सब्जेक्ट की निशानी बूंद के रूप में दिखाई है। फिर धारणा की निशानी इसी दिन विशेष व्रत रखते हैं तो व्रत धारण करते हैं। तो ये व्रत धारण करते हो ना, इस पे बाबा ने पहले बताया तो व्रत रखते हो ऐसा सहनशील व अंतर्मुख अवश्य बन के ही दिखाएँगे। ये व्रत धारणा की निशानी है और सेवा की निशानी है जागरण। सेवा करते ही हो किसको जगाने के लिए? अज्ञान की नींद से जगाना, जागरण कराना, जागृति दिलाना, यही आपकी सेवा है।
ये शिवरात्रि पर लोग जागरण करते हैं ना, रात के बारह बजे तक जागते हैं। तो बाबा ने कहा जागरण का अर्थ क्या है, वो बाबा ने सारा समझाया, आत्म जागृति, स्वयं भी जागते रहो औरों को भी जगाओ।
फिर बाबा ने कहा, ये जो चारों सब्जेक्ट्स क्लियर कहे और उसके बाद भी हम सुनते हैं कि तो चार ही सब्जेक्ट आ गई ना, लेकिन सिर्फ रूपरेखा नहीं, उन्होंने स्थूल रूप में बदल ही दिए हैं। फिर भी भक्त भावना वाले होते हैं और सदा ही सच्चे भक्तों की ये निशानी होगी कि जो संकल्प करेंगे उसमें दृढ़ रहेंगे, इसलिए भक्तों से बाप का स्नेह है। फिर आगे बाबा मिलते हुए कह रहे हैं कि बाबा करा रहा है, मैं कर रहा हूँ नहीं, बाबा चला रहा है, मैं कहता हूँ नहीं, बाबा कहता है। हद के कोई भी व्यक्ति या वैभव से लगाव, ये मेरापन है। तो मेरेपन को और मैंपन को समर्पण करना, इसको ही कहते हैं बलि चढ़ना। बलि चढ़ना अर्थात महाबली बनना, तो ये है समर्पण होने की निशानी।
और फिर बाबा ने आगे भी बताया कि जो अमृत वेले के बारे में, जैसे इस दिन को अवतरण का दिन कहते हो ना, तो रोज़ अमृत वेले ऐसे ही सोचो कि निद्रा से नहीं, शांति धाम से कर्म करने के लिए अवतरित हुए।
जब सवेरे उठते हैं तो बाबा कहते हैं ऐसा समझो कि मैं आत्मा अवतरित हो रही हूँ। कहाँ हूँ? शांति धाम में हूँ। शांति धाम से इस धरा पर अवतरित हो रही हूँ। तो जो अवतार होता है उसका मिशन होता है, लक्ष्य होता है, तो वो बुद्धि में रख करके फिर कर्म भूमि पर आओ।
तो बाबा ने कहा कि उनका जन्म नहीं कहते, अवतरण कहते हैं। ऐसी स्थिति में रहकर कर्म करने से साधारण कर्म भी अलौकिक कर्म में बदल जाते हैं। जैसे दूसरे लोग भोजन खाते हैं और आप कहते हो ब्रह्मा भोजन, तो बाबा ने कहा कि चलते हो लेकिन आप फरिश्ते की चाल चलते हो, डबल लाइट स्थिति में चलते हो, तो अलौकिक चाल अलौकिक कर्म हो गया।
हम्म।
तो सिर्फ आज का दिन अवतरण का दिन नहीं, लेकिन संगम युग ही अवतरण दिवस है। और फिर बाबा ने कहा कि आज के दिन आप लोग बाप दादा को मुबारक देते हो, लेकिन बाप दादा कहते हैं पहले आप, अगर बच्चे नहीं होते तो बाप कौन कहता।
कितना मार्मिक सेंटेंस है। अगर आप बच्चे नहीं होते हैं तो मुझे बाप भी कौन कहता, पिता कौन कहता। बाबा कितना बच्चों को रिगार्ड देते हैं और बच्चों का महत्व बताते हैं।
और फिर बाबा ने जो कहा कि किस प्रकार से यथार्थ कर्म की विधि है, सीधा नहीं कहते, इसीलिए बहुत अच्छा बहुत अच्छा कह कर के पीछे उसको कोई भी बात बता दो तो उसमें सुनने की, धारणा करने की हिम्मत आ जाती है। इसलिए सुना रहते कि बहुत अच्छा बहुत अच्छा, यही बधाइयाँ। और फिर बाबा ने आगे भी हमें कि ऐसे नहीं कि रॉन्ग को रॉन्ग समझाएंगे, लेकिन थोड़ा धैर्य रखो, इस प्रकार से बाबा ने पेशेंस के भी बारे में बताया। और दिल का भाव रहम का हो तो उसके दिल को रहम का भाव लगेगा। तो ये सारा बाबा ने इस प्रकार से सारी मुरली में हमें बताया है। और आज की जो वरदान है मुरली में, बाबा ने कहा कि हर शक्ति को ऑर्डर प्रमाण चलाने वाले मास्टर रचयिता भव। कर्म शुरू करने के पहले जैसा कर्म वैसी शक्ति का आह्वान करो, मालिक बनकर ऑर्डर करो, क्योंकि ये सर्वशक्तियां आपकी भुजा समान है। आपकी भुजाएं आपके ऑर्डर के बिना कुछ नहीं कर सकती।
ये बाबा ने हम बच्चों को एम्पावर किया कि बच्चे तो मास्टर सर्वशक्तिमान, ये केवल मात्र टाइटल नहीं है। सर्वशक्तिवान तुम्हारी क्या क्या शक्तियाँ हैं और वो शक्तियाँ तुम्हारी भुजाएँ हैं। बाबा ने कहा भुजा माना तुमको उनके द्वारा कार्य करना है। ये नहीं कोई प्रॉब्लम आ जाए तब शक्ति नहीं, उस शक्ति स्वरूप होकर के कार्य करना है।
तो बाबा ने कहा ऑर्डर करो सहन शक्ति, कार्य सफल करो तो देखो सफलता हुई पड़ी है। लेकिन ऑर्डर करने के बजाय डरते हो, कर सकेंगे वह नहीं कर सकेंगे, इस प्रकार का डर है तो ऑर्डर चल नहीं सकता। इसलिए मास्टर रचयिता बन हर शक्ति को ऑर्डर प्रमाण चलाने के लिए निर्भय बनो। तो क्या हम ये कहें कि हमारे में सेल्फ डाउट आता है इसलिए शक्तियाँ नहीं आती?
दोनों बातें, एक सेल्फ डाउट होता है, दूसरा विस्मृति होती है। जब कोई बात अचानक आ जाती है तो व्यक्ति को उस समय ये नहीं सोचता कि उसके पास क्या क्या रिसोर्सेज हैं। बाद में वो याद करता है, नहीं मैं तो ये भी कह सकता था, ये भी कह सकता था, ये भी कह सकता, लेकिन उस समय याद नहीं आता। इसमें बाबा की एक मुरली का मैं उदाहरण दूंगी जिसमें बाबा ने कहा वरदानों को यूज करना, जैसा समय उस समय के अनुकूल बाबा का वरदान याद आए और आप उस वरदान के आधार से कार्य करो, इसको कहेंगे सिद्धि स्वरूप।
आज का स्लोगन है सहारे दाता बाप को प्रत्यक्ष कर सबको किनारे लगाओ। तो इससे हम आ, सिर्फ एक इसको थोड़ा सा आप अगर एक्सप्लेन करें।
सबका सहारा वो है, तो सहारे दाता से ही बुद्धि योग जोड़ो ना, और इधर उधर क्यों ले जाते हो, वो व्यर्थ है। तो सहारे दाता को ही पकड़ करके रखो, एक बल और एक भरोसा, और उसमें निश्चय हो।
तो ये थे बाबा के आज के महावाक्यों का और अधिक स्पष्टीकरण। यदि आपके मन में इस मुरली से संबंधित कोई सवाल है या आध्यात्मिक जीवन में चलते चलते कोई भी प्रश्न हमारे मन में उठता है तो आप वो सारे प्रश्न हम तक पहुंचा सकते हैं। हमको व्हाट्सएप कर सकते हैं eight eight two six five double nine three zero nine पर, और आपके सवालों का जवाब हम प्रश्नोत्तरी कार्यक्रम में लेने का प्रयास करेंगे। ओम शांति।